हेलो इस्ट्रेंट्स, यूट्यूब चैनल M.A. Classes के इस वीडियो में आपका स्वागत है, मैं हुशनील कुमार, एक बिग अनॉंस्मेंट हुआ है UGC के द्वारा कि कॉलेज और इंवर्शिटी में एक नॉंबर से शुरू होगी फर्स्ट इयर की क्लास, एक निव एकडमिक स्टाइड होँगे, कब से फर्स्ट सेज्टर के एकजाम होँगे, कब से सेकेंड सेज्टर के एकजाम होँगे, पूरी गाइडलाइन UGC के द्वारा जारी कर दिया गया है, तो चैनले देखते हैं सबसे पहले यह UGC का वेज़गा है, आप इस वेज़गाई पर प्रेस बाते क्या है, बुक के बाते जो है, एक कलेंडर जो जारी किया गया है, उसके बारे में लिखा गया है कि admission process college को 31st October तक complete कर लेना है, चाहे वो UG का हो या PG का हो, और phrase batch श्टार्ट होगा एक नॉम्बर से, एक नॉम्बर से class start हो जाएंगे, UG का भी और PG का, और exemption के पहले, 1st semester के पहले एक preparatory break मिलेगा, एक सब्ता का, 1 March से लेकर के 7 March तक, और 8 March से 26 March तक 1st semester का exam चलेंगे, conduct of exemption ये 1st semester का exam, 8 March से लेकर के 26 March तक हो जाएंगे, फिर semester break मिलेगा, exemption के बाद, आपको 1st semester के exam के बाद 27 March से 4 April तक एक break मिलेगा, और जो even semester, second semester का class आपको 5 April से start हो जाएंगे, और preparatory break मिलेगा, फिर exam के पहले, second semester के exam के पहले, 1 अगस से लेकर के 8 अगस तक, और फिर 9 अगस से लेकर के 21 अगस तक, second semester के examination को conduct करवा लिना है, और फिर semester break मिलेगा, आपको 22 अगस से लेकर के 29 अगस तक, और 30 अगस से फिर third semester के session स्टार्ट हो जाएंगे, तो third semester का guideline अभी नहीं आया, ये एक साल का guideline था, ये पूरा, तो ये काफी important है आपके लिए, आप इसी के आधार पर अपनी तैयारी को शुरू कर देजिए, अपनी पढ़ाई को शुरू कर देजिए, तो चले इस वीडियो में बस यहीं तक, मिलते हैं next वीडियो में, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्य अध़ थैंक यू